तो गैस हमारी गेम पे आचुका है CS का निव रैंक सेजन और अगर आप लोग ये CS का निव रैंक सेजन पे रैंक पुश करने का सोच रहे हो तब आप लोग के लिए सबसे पहले जो चीज़ का जरूरत है वो है एक परफिक्ट करेक्टर स्किल कॉम्बिनेशन इसलिए में रैंसर क्यरेक्टर काम्बिनेशन मतलब जो लोग रस करके खेलते हैं दूसरा दूंगा लॉंग रेंज प्लर के लिए मतलब जो लोग अपने टीम मेंट बगर को रिबाव दे उन लोग के लिए तो वीडियो आप लोग के लिए बहुत यादा इंपोर्टन होने बला है मैं रैंसर करूंगा अगर आप सीसे रैंक पूस करते हो तो अब लोग अज की ये वीडियो पर एकदमी शुरू से लेकिए इन तक बीना स्किप के देखते रहना है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं तो सबसे बिले में लोग बात करते हैं हमारा रसार कर्यक्टर कोंबेंशन के बारे में तो रसार कर्यक्टर कोंबेंशन När में आपलोग उप एक्टिव स्किल में जो करेक्टर यूज करना है वह अमारा «Tatsua Carctor» करेक्टर यूज आभिके टाइम पर बहुत ही आदा हो रह प्रफिश करते हो तो उस टेम आपको ठीक से नोटीस भी नहीं कर पाता है मतलब राज के टाइम भी आप लोगों को यह करक्टर बहुत यह दा हेल्थ देगा एंड उसी के साथ अगर आप दो तिन बंदों के बीच में एकदम फरस चुके हो एंड डैमेज हो चुके हो तो उस अगर आप लोग मैक्सीम करेंटर का यूज करके खेलते हो तो उस टेम आप लोग को जो मेडिकीट है वो बहुत ही फास्ट कॉम्प्लेट हो जाता है मतलब अगर आप फाइट करते टाइम एक दो सेकंड के लिए भी कवार पे जले जाते हो तो उस एक दो सेकंड के अंदर ह आप अपना मेडिकीट को एक दिवी सक्सेश्फुली कॉम्प्लेट कर सकते हो इससे आप लोग का एच्पी का कोई भी प्रॉब्लेम नहीं होगा यह हो गया हमारा सबसे पहला बाला पैसिव स्कील अभी सेकंड नमबर जो पैसिव स्कील है वह हमारा उलफोर करेक्टर अभ मसलoure आपका जोैमी है उसका उसन benefici का इसते क्दमिनाग के बराबर हो जाएगा तो आपको सेकंड नमबर पैसिव स्कील आपको जो इज़ करना है वो है हमारा फौर्ड करेक्टर का यूज करने से क्या होता है आप लोग जबी बिए डेमज हो जाते हो उस वक्त फॉर्ड करेक्टर से आप लोग को हर एक सेकंड पे 10-10 करके hp मिलता है ज lambद तर तीन सेकन तक क का वोगा रफ करक्तर को एक्टम najbardziej बंदो के लिए पर दो ऑफ सब्त घररक्टर करें अब हम लोग बात कर ते हमारा जाब्स कर्सक्राइब जो सब्सक्र तो यह हो गया हमारा एक्टिव स्किल अभी हम लोग बात करते हैं हमारा पैसिव स्किल के बारे में तो सबसे पहला पैसिव स्किल में आपको जो करेक्टर यूज करना है वो है हमारा पैसिव स्किल करेक्टर का यूज करने से तब से पहले क्या होता है आप लोग जावे भी कोई एनिमी को मर्स में राइफिल या स्नाइपर गन से डैमेज देते हो तो ये स्किल आप लोगों को बहुत जाद हेल्प देगा तो आपको फर्ष्ट बाला पैसिव स्किल में जरूर से जरूर ये राफिल करेक्टर को यूज करना है अब इस सेकेंड नमबर पैसिव स्किल में आपको जो करेक्टर यूज करना है वो है हमारा मोको करेक्टर मुको करेक्टर का यूज करते हैं आप जाबी भी कोई एनेमी को डैमेज दे हो तो उसके सर पे एक मार्क देखने के लिए मिल जाता जो आपका सारा टीमेट को सो होता है अगर आप इस character का यूज़ करते हो तो इस बज़े से आपका teammate भी आपका damage दिया हुआ एनेमी को एकदमी easily kill करता है तो आपको moco character को भी जरूर से यूज़ करना है तो यह हो गया हमारा second number passive skill अब यह अप लोगों को third number passive skill में जो character यूज़ करना है वो है हमारा उलफोरा character उलफोरा character का जो skill है यह मैं आप लोगों को और बने ही बताऊंगा पहला बाला character skill में ही मैं आप लोगों को बता रिया है कि उलफोरा character से क्या होता है तो यह हो गया हमारा supporter character combination तो इसी के दद मैंने आज की वीडियो में आप लोगों को CS rank पूस करने के लिए एक best star character combination और एक best supporter character combination के बारे में बता दिया है आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी helpful लगाओ तो वीडियो को लाइक करदेना चैनल पर नोस चैनल को सबस्क्राइब करके notification मेल कौल पर सेट करदेना तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में सब तक के लिए बाई बाई दोस्तों टेक के लाभी यॉल